मंडी स्थित अभिलाशी विश्व विद्याले में महीला हौकी प्रतियोगीता का आयोजन किया जा रहा है जिसमें प्रतिभागी बढ़ चड़कर अपनी प्रतिभा का प्रदशन कर रहे हैं प्रतियोगीता का फाइनल मुकाबला 7 अक्टूबर को होगा जिसमें नाचन के विधायक विनोत कुमार मुख्यादिती के रूप में उपस्तित रहेंगे मंडी के चैल जॉक सित अभिलाशी विश्व विध्याले में विध्यार्थियों को गुणात्मक वा रोजगान नो मुखे शिक्षा प्रदान की जा रही है वहीं विद्यार्थियों के सरवांगीर विकास के लिए समय समय पर विश्व विद्याले में कई तरहा की अन्य गतिविधियां भी आयोजित की जाती है इसी कड़ी में इन दिनों विश्व विद्याले में महिला होकी प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है जिसमें देश भर से प्रतिभागी हिस्सा ले रहे हैं इस मौके पर कोच मोतीराम ठाकुर ने बताया कि प्रतियोगिता पिछले 25 वर्षों से आयोजित की जा रही है। उनने कहा कि प्रतियोगिता के माध्यम से बच्चों को आगे लाने का प्रयास किया जा रहा है। इस प्रतियोगिता में पहला पुरसकार 40,000 रुपे और दूसर जो पांचों साल था अभिला सी गुर्ण का ओचाते थे कि हमारे जो केमपस है वहां यह टौनामेट और ने जा जा रहा है। इसलिए यह टौनामेट यहां और ने जा रहा है। बच्चों को मॉस्तली हमारा जो प्रैस से हो वह है बच्चों को प्रोट करने के लिए। जो भी रुकवार्ड होता है और रहने के लिए खाने के लिए आने जाने के लिए उनको हर सुभीदा दी जाती है है जा आपका हिम गोल्ड होकी जो हो रहा है कितना साल से करवा रहे हैं अप लोग यह 25 साल हो रहा है अच्छा और यह टीम कहां कहां से आई भी पूझ भूझ टीम करें जार के सम्डेगा डिली आरकी है अर्टी में होती है जो अट्यमी के होती है यह आज कौन-कौन से मैच व इस प्रतियोगिता के समापन मौके पर नाचन के विधाएक विनोध कुमार मुख्य अतिथी के रूप में उपस्तित रहेंगे और विजेता प्रतिभाग्यों को सम्मानित करेंगे Bureau Report City Channel